आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। जैसे कि आप सब लोग जानते हैं कि chief electoral officer J and K की तरफ से एक ऑफिशियल ऑर्डर निकाला गया है, जिसके तहत सभी ई आर ओज़ को बोला गया है कि अपने बी एल ओज़ को डायरेक्टेड कीजिए सो that कि वो गरुड़ा ऐप में जाके लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड अपने पोलिंग स्टेशन का आपने अपडेट करना है और उसके साथ साथ एश्योर्ड मिनिमम फैसिलिटीज़ जो आपकी पोलिंग स्टेशन पे है उन्हें भी हमें अपडेट करना है। इस वीडियो में मैं आपको लाइव दिखाने वाला हूं कि कैसे आपने गरुड़ा ऐप में लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद वन बाय वन हम उन फैसिलिटीज़ को कैसे कैसे अपडेट करना है। हम अपने फ़ोन की मेन स्क्रीन पे आ चुके हैं। अगर आपके फ़ोन में गरुड़ा ऐप पहले से इंस्टॉल है तो अच्छी बात है, आप उसे अपडेट कर लें। अगर आपके फ़ोन में गरुड़ा ऐप नहीं है तो सबसे पहले आप अपने फ़ोन से प्ले स्टोर को ओपन कर लें और उसकी सर्च बार में आपने सिंपली टाइप करना है गरुड़ा। जैसे आप टाइप करेंगे, टाइप करने के बाद आप जहाँ पे देख सकते हैं आपके सामने इस तरह से कुछ एक ऐप आएगी। आपने इस ऐप को यहाँ से क्या कर लेना है, क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप जहाँ पे देख सकते हैं मैंने इस ऐप को पहले से ही डाउनलोड कर लिया है। आपने इसे डाउनलोड करके ओपन पे क्लिक देख सकते हैं मैंने गरुड़ा ऐप को जहाँ पे ओपन कर लिया है और आप जहाँ पे देख सकते हैं मैं पहले से इसमें लॉगिन हूँ, लेकिन बहुत सारे ऐसे बूथ लेवल ऑफिसर हैं जिनको लॉगिन करने में प्रॉब्लम्स आ रही हैं।
आप जहाँ पे
सबसे पहले मैं आपको लॉगआउट करके दिखाता हूँ। तो आप जहाँ पे देख सकते हैं मैं अपनी गरुड़ा ऐप से लॉगआउट हो रहा हूँ। लॉगआउट होने के बाद हम इस ऐप में लॉगिन कैसे करेंगे तो मैं स्टेप बाय स्टेप आपको जहाँ पे बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले आपको जहाँ पे चूज़ करना होगा, जैसे आप स्टेट पे क्लिक करेंगे तो जहाँ से आपने अपनी स्टेट को चूज़ करना है। चलिए हम जम्मू एंड कश्मीर को चूज़ कर लेंगे, आपकी जो भी स्टेट है आप उसे चूज़ कर लें। उसके बाद असेंबली, तो जहाँ से 75 अखनूर को हम चूज़ कर लेंगे। उसके बाद part number, part number means polling station, जो भी आपका पोलिंग स्टेशन है आप जहाँ पे टाइप करेंगे। पोलिंग स्टेशन टाइप करने के बाद आपने मोबाइल नंबर, अब आपने जहाँ पे वो मोबाइल नंबर जहाँ पे एंटर करना है जो आपका इलेक्शन सेल के पास पासवर्ड है।
यहाँ पे रजिस्टर है,
आप जहाँ पे देख सकते हैं जहाँ पे पासवर्ड है, जहाँ पे भी आपने फिर से अपना वही मोबाइल नंबर जहाँ पे एंटर क्या करना है, गेट ओटीपी का आपको एक ऑप्शन मिलेगा, आपने इस पर क्लिक कर देना है।
आपने सिंपली करना है,
जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके उसी रजिस्टर्ड मोबाइल पे एक ओटीपी, आप देख सकते हैं हमारे मोबाइल पे जो ओटीपी आया था उसे हमें यहाँ पे एंटर कर लिया है।
जाएगा।
एंटर करने के बाद आपने सिंपली वेरीफाई एंड प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। जैसे आप वेरीफाई एंड प्रोसीड पे क्लिक करेंगे, सबसे पहले आपके डिवाइस के अंदर जितनी भी सारी चीज़ें हैं वो ऑन होनी चाहिए। तो जहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे कि कैमरा, इसके बाद लोकेशन, ये सारी चीज़ें ऑटोमेटिक आपका जो डिवाइस है वो कर लेगा, लेकिन आपने इस प्रोसेस को होने देना है। तो जहाँ पे आप देख सकते हैं सभी जगह पे जहाँ पे ग्रीन टिक आ गई है। अगर कहीं पे भी आपको यहाँ पे येलो टिक दिखती है तो आपने उस सिस्टम कंपोनेंट को भी यहाँ पे अपडेट करना है। अपडेट होने पे क्लिक करेंगे, आप अपनी जो गरुड़ा ऐप में लॉगिन हो जाएंगे, अपने ऑफिशियल जो आपका मोबाइल नंबर इलेक्शन सेल के पास रजिस्टर था उसके थ्रू आप जहाँ पे हो जाएंगे।
जैसे आप सबमिट के बाद।
इसके लिए कोई पासवर्ड की ज़रूरत नहीं है, सिंपली आपने अपना फ़ोन नंबर दो बार वहाँ पे एंटर करना है। उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट स्टेप होगा, जहाँ पे आप देख लीजिए यहाँ पे लेफ्ट साइड आपको एक डैशबोर्ड दिखेगा, उसके साथ में आपको थ्री डॉट दिखेंगे, आपने इन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप इन पे क्लिक करेंगे तो जहाँ पे ऑप्शंस आ जाएंगे। तो हमारा जो मेन जहाँ पे काम होगा, जो हमें फ़िलहाल जो बोला गया है उसमें आपने मैपिंग में चले जाना है। तो आपने जहाँ पे आप देख लीजिए आपको एक ऑप्शन मिलेगा मैपिंग का, आपने इस पर क्लिक कर देना है। जैसे मैं मैपिंग पे क्लिक करूँगा, जहाँ पे आपको एक नेक्स्ट ऑप्शन मिलेगा फैसिलिटीज़, तो आपने इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप फैसिलिटीज़ पे क्लिक करेंगे तो जहाँ पे आप देख लीजिए जैसे हम फैसिलिटी पे क्लिक करेंगे आपके सामने नेक्स्ट टैब ओपन हो जाएगी। सबसे पहले हमें जहाँ पे बोला गया है कि अपने पोलिंग स्टेशन का आपने लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड निकालना है। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, पोलिंग स्टेशन के प्रीमिसेस के अंदर हूँ तो वहीं से मैं इसको रिकॉर्ड कर रहा हूँ। आपने अपने घर से इसको नहीं करना है, आपने अपनी एग्जैक्ट लोकेशन पे जाके ही लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड निकालना है। तो उसके लिए आपने सिंपली क्या करना, आपको यहाँ पे एक आइकन मिलेगा लोकेशन का, आपने इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस लोकेशन के आइकन पे क्लिक करेंगे तो जहाँ पर आपको इस तरह से एक टैब ओपन हो जाएगी। तो आपने यहाँ पे थोड़ी देर के लिए 2-3 मिनट के लिए रुकना है, क्योंकि जहाँ पे इसके बैकग्राउंड में एक मैप डाउनलोड हो रहा है और उसके साथ साथ जो आप, उसका आपका जो लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड आपके पोलिंग स्टेशन का होगा वो भी जहाँ पे अपडेट हो रहा होगा। जहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो मैप है वो बैकग्राउंड में ओपन हो चुका है। सिंपली आपने उसके बाद क्या करना है, आपको एक ऑप्शन मिलेगा जहाँ पे राइट साइड पे अपडेट का, आपने अपडेट पे क्लिक कर देना है। जैसे आप अपडेट पे क्लिक करेंगे आपका जो लैटिट्यूड और जो लॉन्गिट्यूड आपके पोलिंग स्टेशन का होगा वो जहाँ पे अपडेट हो जाएगा। ही आप अपने पोलिंग स्टेशन का लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड को अपडेट करेंगे। उसके बाद आपने इंश्योर करना है कि आपकी जो पोलिंग स्टेशन की जो लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड की जो रीडिंग है वो जहाँ पे आ जानी चाहिए। नेक्स्ट हम बात करेंगे ए एम एफ यानी कि एश्योर्ड मिनिमम फैसिलिटी को आपने कैसे अपडेट जा रहा है। रैंप, क्या आपके पोलिंग स्टेशन पर रैंप है या नहीं है, आपने अवेलेबल नॉट अवेलेबल पे यहाँ पे टिक करना है। जो भी ऑप्शन आप जेल्यूश करेंगे तो वही सेलेक्ट होगा। उसके बाद ड्रिंकिंग वाटर फैसिलिटी जैसे कि हमारे पोलिंग स्टेशन पे अवेलेबल है तो आप इस पर क्लिक कर दें। एडिक्वेट फर्नीचर, पर्याप्त मात्रा में फर्नीचर है या नहीं है, आप अवेलेबल पे टिक कर दें, नहीं है तो not available. Proper lightning in the building, तो पूरी बिल्डिंग में लाइटनिंग कैसी है, वहाँ पे रोशनी आती है या नहीं, तो आपने अवेलेबल पे क्लिक कर देना, अगर नहीं है तो not available. Help desk available, इसी तरह साइनेज अवेलेबल, टॉयलेट फैसिलिटी अगर है तो जस, नहीं तो नॉट अवेलेबल। बिल्डिंग इज़ पक्का, अगर पक्का है तो जस, नहीं तो नो। उसके बाद is any political office is within 200 metre, आपके पोलिंग स्टेशन से किसी राजनीतिक दल का जो ऑफिस है वो 200 मीटर की दूरी पे है तो आप जस पे क्लिक करें, नहीं है तो नो पे क्लिक करें। Is polling station building dilapidated dangerous, क्या वो पुरानी या खतरनाक है, अगर ऐसा है तो जस पे क्लिक करें, नहीं तो नो पे क्लिक करें। Is polling station in government building, अगर आपका पोलिंग स्टेशन गवर्नमेंट बिल्डिंग के अंदर है आप यस पे क्लिक करें, नहीं तो नो पे क्लिक करें। Is polling station in religious building oblique institution, yes sir no पे क्लिक करें। Is polling station in school colleges building, अगर है तो आप यस पे क्लिक करें, नहीं तो नो पे क्लिक करें। Is polling station on the ground floor, क्या आपका जो पोलिंग स्टेशन है क्या वो ग्राउंड फ्लोर पे है, available और not available. Separate entry exit, क्या आपके पोलिंग स्टेशन पे सेपरेट एंट्री और एग्जिट का साधन है, अगर प्रावधान है तो अवेलेबल पे टिक करेंगे, नहीं तो not available. Polling station area is less than 20 square metre, अगर यस है तो यस पे क्लिक करेंगे, नहीं तो नो पे क्लिक करेंगे। इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई कैसी है, अवेलेबल है तो आप यस पे क्लिक करेंगे। शेल्टर वहाँ पे छाया है, अगर उसका प्रावधान है तो आप अवेलेबल पे क्लिक करेंगे।
Proper road connectivity available or not available, any obstacle on the way of polling station, आपके पोलिंग स्टेशन तक पहुंचने में कोई बाधा अगर है तो येस पे क्लिक करेंगे, नहीं तो no. Landline, mobile connectivity, internet facility available. इस तरह इस polling station in insurgency affected area, क्या वहाँ पे कोई विद्रोह वाला कोई एरिया है, अगर है तो येस पे क्लिक करेंगे, नहीं तो नो पे क्लिक करेंगे। Is polling station in forest area, क्या आपका पोलिंग स्टेशन कोई जंगल के एरिया में है तो येस पे क्लिक करेंगे, नहीं तो नो पे क्लिक करेंगे। Is polling station in vulnerable critical location, yes और नो, तो आपने क्लिक करना है। Is polling station sensitive, yes और नो पे क्लिक करने के बाद आपने सिंपली आपको लास्ट में एक ऑप्शन दिखेगा, आप जहाँ पे देख सकते हैं अपडेट, तो आपने इस पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही मैं यहाँ पे अपडेट पे क्लिक कर रहा हूँ तो आपकी जितनी भी डिटेल है जो कि A M F assured minimum facility जो है वो हमने जहाँ पे अपडेट अपने पोलिंग स्टेशन की कर दी है। और उसके साथ साथ जो मेन काम था हमारा, जहाँ पे आप देख सकते हैं आपको जहाँ पे मैसेज भी आ जाएगा कि हमारा जो डाटा है वो सक्सेसफुली अपडेट हो चुका है। लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड अपने पोलिंग स्टेशन का अपने एग्जैक्ट आपने उसी बिल्डिंग उसी कमरे के पास जाके लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड निकालना है जहाँ पे आप अपनी पोलिंग करवाते हैं। इस तरह से आप ये अपना पूरा डाटा अपडेट कर सकते हैं। आपके पोलिंग स्टेशन के डाटा को अपडेट करने में कहीं पे कोई परेशानी आ रही है, आप मेरे वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, डेफिनेटली आपकी इसके ऊपर हेल्प की जाएगी। इसी तरह की वीडियो के अपडेट पाने के लिए मेरे चैनल के साथ लगातार टच में रहे, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाले समय में जितने भी इन्फॉर्मेटिव वीडियो हों उनकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। Thank you, thank you for watching, take care. मिलते हैं जल्दी एक न्यू अपडेट के साथ।